मेमोरी, याद शक्ति। कितने लोगों को यहाँ पर लगता है कि उनकी याद शक्ति अच्छी नहीं है, खराब है? हाथ ऊपर करेंगे। अब जितने भी लोगों ने हाथ ऊपर किया है, आप लोगों के लिए ग्रेट न्यूज़ है। ग्रेट न्यूज़ ये है कि आप लोगों की मेमोरी कभी अच्छी या बुरी नहीं होती, बल्कि वो ट्रेंड या अनट्रेंड होती है। आप किसी भी उम्र में अपनी मेमोरी को सुधार सकते हैं और अच्छी बना सकते हैं। तो अब ट्रेंड या अनट्रेंड मतलब क्या? जब हम कोई चीज़ का ज़्यादा प्रयोग नहीं करते तो वो वेस्ट हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल, एक मर्सिडीज़ कार, न्यू ब्रांड आप खरीदिए, डीजल पेट्रोल डालिए, घुमाइए, गैरेज में रख दीजिए, एक साल तक उसको हाथ मत लगाइए और एक साल के बाद गाड़ी के पास जाइए, चाबी लगाइए और स्टार्ट करने की कोशिश कीजिए। क्या एक बार में स्टार्ट हो जाएगी? नहीं होगी, बिकॉज एक साल से सर्विस नहीं किया, training नहीं दिया। तो भाई हमारे मेमोरी के साथ यही होता है कि भाई जब बच्चे एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हैं, साल भर बुक को हाथ नहीं लगाएंगे, जैसे एग्ज़ाम का टाइम आया बुक ओपन और कहते हैं मम्मी मुझे याद ही नहीं रहता, मैं क्या करूं, मेरी याद शक्ति वीक है। तो ये होता है बच्चों के साथ। दूसरा, जितने बड़े लोग यहाँ पर हैं, आपने देखा होगा कि पहले आपकी याद शक्ति अच्छी थी, जब फ़ोन नहीं आए थे, सारे नंबर्स ज़बानी याद रहते थे, हंड्रेड से ज़्यादा नंबर ज़बानी याद थे। लेकिन जब से ये मोबाइल फ़ोन आ गए हैं, घर वालों के तक मोबाइल नंबर्स याद नहीं रहते। कभी बैटरी लो होकर बंद हो जाए तो सोच में पड़ जाते हैं कि क्या नंबर था मेरे घर वाले का। तो भाई इतना मेमोरी वीक हो गया है बिकॉज वो वीक नहीं हुआ, उसको training देना बंद कर दिया, यूज़ करना बंद कर दिया, तो जंग तो लगना ही है। तो आज से एक रूल बना दीजिए कि एवरीडे अपनी मेमोरी को ट्रेन करेंगे। एटलीस्ट अपने मोबाइल से पांच नंबरों को रोज़ याद करने की कोशिश कीजिए। आप जानते हैं अल्बर्ट आइंस्टाइन की मेमोरी सबसे सुपर्ब थी। वो क्या करते कि जहाँ पर भी जाते अपनी मेमोरी से काम कराते रहते। अगर वो रेलवे स्टेशन गए हैं तो वहाँ पर जो चार्ट दिखता कि भाई ये ट्रेन यहाँ से वहाँ जाएगी, उसका ये नंबर है, तो फ्री टाइम मिला ना तो खड़े रहकर चार्ट याद करना शुरू कर देते। यानी अपनी याद शक्ति को बढ़ाने के लिए वो उसको हरदम ट्रेन करते रहते। इसलिए वो इतने इंटेलिजेंट थे और मेमोरी के मास्टर थे। तो उसे करने के लिए हमें भी अपनी मेमोरी को ट्रेन करना है। और आज की डेट में भी अगर आप चाहें तो अपनी मेमोरी को ट्रेन कर सकते हैं।